Good morning everyone, good afternoon actually. जय हिंद जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome you all. सभी लोगों का दोस्तों Khan Global Studies के इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत करते हैं दोस्तों। क्या मैं लाइव हूँ? क्या सब लोग मुझे देख पा रहे हैं? और क्या मेरा ऑडियो वीडियो एकदम परफेक्ट है? जल्दी से बताइए। चलिए दोस्तों जल्दी से बताइए, क्या सब कुछ एकदम ओके है? जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। मैं एकदम परफेक्ट हूँ दोस्तों, और काफ़ी दिनों बाद फिर से हम लोग एक बार मुलाकात कर रहे हैं। तो पहले तो मुझे इसमें ये बता दें कि कितने मेरे पुराने स्टूडेंट्स हैं, right? Okay, thank you so much everyone. चलिए ऑल सेट ऑल परफेक्ट। चलिए दोस्तों हम यहाँ से बिल्कुल बेसिक से शुरू करेंगे, और चूँकि आपका एग्ज़ाम बहुत जल्दी है तो हम मेन मेन चीज़ें पढ़ेंगे। तो जो मेन मेन आपके एग्ज़ाम ओरिएंटेड है वो वो पढ़ेंगे, राइट? तो ओके ठीक है, अगर हम बात करें एवरीथिंग is set. तो दोस्तों जय हिंद जय हिंद जय हिंद। चलो शुरू करते हैं अपनी क्लास का सेशन। तो यहाँ से हम शुरू कर रहे हैं अपनी क्लास को कि ओके, बस ये बता दें कितने लोग इसमें न्यू हैं जिन्होंने इकोनॉमी अभी तक नहीं पढ़ी थी Khan Global Studies पर, सो that मैं उसी हिसाब से उसी टेम्पो के साथ स्टार्ट करूंगा। तो चलिए दोस्तों बस अपने कमेंट आप लोग करते जाइए लगातार और अपना सेशन को एंजॉय करिए। शुरू करते हैं यहाँ से कि आपके जो क्वेश्चंस हैं थोड़ा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम देख लेते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपके किस तरीके से आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, जिससे आप लोगों को आने वाले जो रास्ता है उसके बारे में क्लियर हो जाएगा। ओके चलो दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पर बिहार दरोगा एसआई के economics का सेशन में हम बात करेंगे कि <clears throat> सबसे पहले, ठीक है एवरीवन, सबसे पहले हम जिन्होंने मुझसे पढ़ा है वो पूरी इकोनॉमी को रिवाइज करेंगे। इस बार देखा गया है कि आपके एग्जाम में, मैं आज दिखाऊंगा अभी आपको, इस बार देखा गया है दोस्तों आपके एग्जाम में कि जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत सारे लाइक अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस भी आए, जैसे माइक्रो economics से कुछ क्वेश्चंस आए। तो चलिए देखते हैं। तो बात करते हैं दोस्तों आगे कि हमारे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रहे वो कैसे कैसे रहे हैं। देखो एक सवाल यहाँ से पूछा गया है हमसे, एक सवाल ये पूछा गया है, और सवाल पूछा गया है कि रिवर्स रेपो रेट से। तो ये देखिए एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है रिवर्स रेपो रेट। तो इसके लिए हम लोग पढ़ेंगे एक टॉपिक। आप लोग वैसे ऐसे टॉपिक्स लिखते जाओ अपनी कॉपी में कि हम क्या क्या टॉपिक्स पढ़ेंगे। तो मॉनेटरी पॉलिसी, जब हम मौद्रिक नीति का वर्णन करेंगे, मौद्रिक नीति, राइट, मॉनेटरी पॉलिसी, मौद्रिक नीति, तो मौद्रिक नीति में हम ये टॉपिक हमारा क्लियर हो जाएगा। चलिए आगे कुछ बताने से पहले मुझे पहले थोड़ी सी बातें कर लूँ मैं, मेरा मन था कि पहले मुझे ये बता दो कि कैसा रहा आप लोगों का एसआई का प्रीलिम्स का पेपर इकोनॉमी के संदर्भ में बताओ दोस्तों। जो भी हमने इकोनॉमी पढ़ी थी अपनी क्लास में, ऑफलाइन बैच में, और जो ऑनलाइन मुझसे जुड़े थे, वो मुझे बताइए कि कैसा रहा था आपका इकोनॉमी का सफ़र, और जब आप पेपर में क्वेश्चंस पढ़ रहे थे तो क्या सेम क्वेश्चंस अपने क्लास के डिस्कशन से पूछे या नहीं। एक दो क्वेश्चन छोड़ दें, चूंकि माइक्रो इकोनॉमिक्स इस बार पहली बार पूछी थी, बस अगर उसके दो क्वेश्चन को अगर हम छोड़ दें तो बताएं दोस्तों। और जो नए बच्चे हैं वो इनके कमेंट्स पर ज़रा ध्यान दें, उससे आपकी, आपको लगेगा कि क्या बात हुई है, राइट। तो क्या बिल्कुल बिल्कुल डिट्टो जैसे दोस्तों अपन ने पढ़ा था, क्या डिट्टो क्वेश्चन थे या नहीं, बिल्कुल सेम टू सेम। दोस्तों इस बार भी कोशिश करेंगे मेंस को हिलाने की, और दोस्तों तहलका मचेगा। बस आप अगले 10-12 दिन के लिए कमर कस लीजिए इकोनॉमी पढ़ने के लिए, राइट नाउ दोस्तों आ बढ़िया पूरा का पूरा हो गया था, मस्त था सर, राइट, बहुत मस्त है, है ना, मज़ा आ गया गुरुदेव, लव you, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया था सर। दोस्तों चलिए, तो अगर हम बात करते हैं तो देखिए आपके कमेंट्स बता रहे हैं, इससे मुझे फिर से एक एनर्जी मिली कि मैं आप लोगों को उसी ऊर्जा के साथ फिर से पढ़ा पाऊँ और कुछ और नया ज्ञान दे पाऊँ इस क्लास में, राइट। तो चलिए आप लोग कमर कस लीजिए और बढ़िया से आप लोग ईमानदारी से पढ़ना है। अगले 10-12 दिन की हमारी क्लासेस होंगी, तो हम जल्दी से मेन मेन चीज़ें अपनी देखेंगे, ठीक है। चलो तो दोस्तों जल्दी से इसको देखते हैं। एक तो मॉनेटरी पॉलिसी हम पढ़ेंगे, आपने छोटे छोटे से टॉपिक्स बना लो अपनी नोट्स में। तो पहला हम मॉनेटरी पॉलिसी पढ़ेंगे, है ना। तो मैं आपके साथ साथ लाइक बाद में हम बात कर लेंगे मॉनेटरी पॉलिसी। लाओ दोस्तों मॉनेटरी पॉलिसी के साथ और हम क्या करने वाले हैं, आगे चलते हैं दोस्तों। एक क्वेश्चन आपका मॉनेटरी पॉलिसी से आया, ये सारे वो क्वेश्चंस हैं जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, राइट नाउ दोस्तों आगे चलते हैं। नेक्स्ट एक सवाल है, एक देश में विशेष वर्ष के दौरान उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं। दोस्तों ये जो हमारा है, हम पढ़ेंगे राष्ट्रीय आय का कुछ इंपॉर्टेंट विषय। तो राष्ट्रीय आय से एक सवाल पूछा गया, राष्ट्रीय आय जिसमें हम जीडीपी जीएनपी वगैरह पढ़ेंगे, जीडीपी जीएनपी। तो आप दूसरा टॉपिक ये लिख लो। तो जो अपने टॉपिक्स लिख लो और बाद में मुझे दोस्तों क्लास खत्म होने के बाद वो लिस्ट भी चाहिए, आप व्हाट्सएप में यहाँ पर सॉरी यहाँ पर आप मुझे लिस्ट भी भेजेंगे सो that मैं समझ पाऊँ कि आपने क्या लिखा, राइट। दोस्तों thank you so much. Now अगर हम बात करें आगे देखो नेक्स्ट, भारत में प्रति वर्ष आर्थिक सर्वेक्षण कौन प्रकाशित करता है? तो थोड़ी सी हम आर्थिक सर्वेक्षण मतलब हम एक टॉपिक पढ़ लेंगे बजट, तो बजट के बारे में पढ़ लेंगे, राइट। और बजट से मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि जो कल हमारी निर्मला सीतारमन जी ने बजट पेश किया है, तो आप जल्दी से आज क्लास के जस्ट बाद Khan Global Studies के यूट्यूब चैनल पर जाएंगे और पूरा का पूरा मैंने बजट का कल डिस्कशन किया है, तो आप उस पूरे के पूरे डिस्कशन को ईमानदारी से पढ़ेंगे और साथ में नोट भी करेंगे। मैं आप लोगों को क्लास में बजट का कॉन्सेप्चुअल पार्ट पढ़ाऊंगा, बजट का जो करंट है वो मैंने कल यूट्यूब चैनल पे पढ़ाया है। तो क्या सब लोग पढ़ लेंगे? जल्दी से बताइए, आंसर मत दीजिए मुझे, आंसर बाद में होगा, पहले चुपचाप syllabus को अपन देखिए आपके सवाल कहाँ कहाँ से आ रहे हैं। तो एक सवाल हम बजट कर लेंगे जल्दी से, बजट में जो मेन मेन बातें हैं हम वो डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है ना। इसके बाद देखिए दोस्तों एक सवाल है, भारत में मनरेगा कब लागू हुआ? ये बड़ा जनरल सा क्वेश्चन है, मनरेगा वगैरह पर हम वैसे ही डिस्कशन कर लेते हैं अपनी क्लास में ना। अगर हम बात करें वर्ल्ड इकोनॉमी आउटलुक निम्नलिखित में से कौन संगठन प्रकाशित करता है, तो एक क्वेश्चन आप लोग एक एक टॉपिक बना लो अपनी कॉपी में जो हमें लिखना पढ़ना है, और वो ये अंतर्राष्ट्रीय संगठन, अंतर्राष्ट्रीय संगठन एवं उनकी रिपोर्ट, एवं उनकी रिपोर्ट। तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन एवं उनकी रिपोर्ट के बारे में अपन चर्चा करेंगे, international organisations and their report, तो अपन वो भी पढ़ेंगे, राइट ना। तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस और उनकी रिपोर्ट की चर्चाएं होगी अपनी क्लास में। कोई बात नहीं, जिसका नहीं हुआ पीटी वो अगले साल देगा, क्या दिक्कत है, अगले साल बनेंगे आप दरोगा। अगर हम आगे चलें तो नेक्स्ट देखो, एक और सवाल है, किस वर्ष केंद्र सरकार ने रेल बजट को आम बजट में मर्ज किया? ये बजट हमने लिख ही लिया है, टॉपिक हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क के सदस्य नहीं है? तो हमने कहा अंतर्राष्ट्रीय संगठन हम पढ़ते हैं, उसमें हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निजी क्षेत्र में छोटे और मध्यम उद्योगों को विकसित करने के लिए उद्देश्य से औद्योगिक ऋण और निवेश निगम को प्रायोजित किया गया। दोस्तों ये बड़ा कॉमन क्वेश्चन है, ये विश्व बैंक वगैरह वही अंतर्राष्ट्रीय संगठन वाला है। सातवीं पंचवर्षीय योजना, तो एक एक और चैप्टर लिख लो जो हम पढ़ने वाले हैं, योजना प्रणाली। तो एक योजना प्रणाली की चर्चा करेंगे हम लोग। नेक्स्ट है दोस्तों, अर्थशास्त्र को सबसे अच्छी तरह से अध्ययन के रूप में परिभाषित किया गया। तो ये तो अर्थशास्त्र की मीनिंग ही है, तो जब हम परिचय करेंगे, आज हम शुरू करेंगे परिचय, तो दोस्तों वो हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे 2001 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या थी। तो जनगणना जनगणना वैसे मैं क्या, जनगणना आपने ऑलरेडी पढ़ रखी है, तो जनगणना वाला क्वेश्चन अपने आप सॉल्व हो जाएगा। ये वैसे भी आपने ज्योग्राफी में भी पढ़ा होगा और आप जनगणना तो जनरली पढ़ते ही हैं, इसको अपन साइड कर देते हैं। देखिए कौन सा संगठन वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक नामक रिपोर्ट, तो मैंने आपको बताया अंतर्राष्ट्रीय संगठन और उनकी रिपोर्ट, ये अपन पढ़ेंगे, टॉपिक पहले ही अपन लिख चुके हैं। किस देश का भुगतान संतुलन, तो एक हम चैप्टर पढ़ लेंगे पूरा का पूरा, लिख लो कॉपी में, भुगतान संतुलन, ये भी एक चैप्टर पढ़ेंगे, भुगतान संतुलन, राइट। चलो नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, वही अंतर्राष्ट्रीय संगठन, यहाँ से बार बार क्वेश्चंस आ रहे हैं। नेक्स्ट है तो वर्ष 2011 की जनगणना, चलो ये तो जनगणना का क्वेश्चन हो गया।
बेरोजगारी व मुद्रास्फीति, तो एक चैप्टर लिख लो अलग से, मुद्रास्फीति, इसके बारे में चर्चा करेंगे। एक चैप्टर अलग से लिख लीजिए मुद्रास्फीति, और एक चैप्टर लिख लीजिए बेरोजगारी, ये अलग चैप्टर, दो चैप्टर ये ऐड हो गए आपके। तो हम जल्दी से syllabus का डिस्कशन कर रहे हैं कि हम कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ेंगे, राइट now. इसके अलावा अगर हम बात करें बैंक दर, तो देखो हमने एक चैप्टर लिखवाया आप लोगों को मौद्रिक नीति, तो मौद्रिक नीति जब पढ़ेंगे उसमें से बैंक दर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में सार्वजनिक उपक्रम, दोस्तों यहाँ से महारत्ना नवरत्ना हम सार्वजनिक उपक्रम अलग से करेंगे, वो हो जाएगा अपना। निम्नलिखित में बहुआयामी गरीब, तो एक और चैप्टर लिख लो गरीबी, गरीबी, राइट now. नेक्स्ट क्या है दोस्तों, हाँ गरीबी लिख लिया आप लोगों ने, गरीबी, नेक्स्ट चैप्टर। तो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय नियोजन, तो हमने योजना प्रणाली लिखी ली है एक चैप्टर, वो हम पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट निम्नलिखित में से उनकी पहचान करें जो रिजर्व बैंक, तो हम जब बैंकिंग पढ़ेंगे, एक और चैप्टर लिख लो बैंकिंग, बैंकिंग बढ़िया चैप्टर है, पूरा चैप्टर का नाम है ये बैंकिंग। अभी मैं आप लोगों को क्वेश्चंस दिखाकर सिर्फ लिखवा रहा हूं syllabus कि अपन अगले 10-12 दिन की क्लास में क्या पढ़ने वाले हैं। चलो नेक्स्ट है यहाँ पर तिलहन के उत्पादन और उनका कारण, ठीक है, तो अपन पढ़ेंगे एक, ये मैं अपने डिस्कशन में योजना प्रणाली के अंदर में ये करवाता हूँ, तो योजना प्रणाली आपने लिख लिया। नेक्स्ट है विश्व व्यापार संगठन, तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन मैंने आपको बताई है, वो पढ़ेंगे। सत्य कथन चुनिए, वित्त आयोग, तो दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे कराधान प्रणाली, एक और चैप्टर लिख लो, कराधान प्रणाली, कराधान प्रणाली। नेक्स्ट है दोस्तों वित्त आयोग, ये भी वित्त आयोग कराधान प्रणाली में, ये दोनों क्वेश्चन, ये वाला वित्त आयोग और ये कराधान प्रणाली में हो जाएगा। दोस्तों ये हमारे मेन मेन चैप्टर्स निकल के आ रहे हैं अपने पूरे syllabus से, राइट। दोस्तों जो ऑफलाइन बच्चे हैं मेरी क्लास में हैं, क्या वो भी यहाँ जुड़े हैं? और बजट का मैंने बताया, कल मैंने बजट डिस्कशन किया और इस बार दरोगा के मेंस में बजट से क्वेश्चन हो सकते हैं, इसलिए आप लोग बजट जरूर पढ़ के जाएं। और जिस क्वेश्चन पे मैं कह दूं ये आएगा ही आएगा, तो समझो वो आने ही वाला है, राइट। चलो दोस्तों अगर हम बात करें तो ये देखिए मुद्रास्फीति हमने लिखा, मौद्रिक नीति लिखा, आरबीआई मतलब बैंकिंग लिखा, आरबीआई लिख लो या फिर ऑब्लिक करके हम बैंकिंग जो मैंने आपको लिखवाया बैंकिंग। देखो योजना प्रणाली, बजट हो गया, कराधान प्रणाली, वित्त आयोग, वो कराधान में ही दोनों हम सॉल्व कर लेंगे। जनगणना ठीक है, गरीबी हो गया। एक और दोस्तों बेरोजगारी, हमने एक और चैप्टर लिखा है बेरोजगारी, बेरोजगारी एक हो गया अंतर्राष्ट्रीय संगठन और उनकी रिपोर्ट। ये हमारे बन गए syllabus के कुछ main main points, right now. तो दोस्तों जो जिनके पास मेरे पहले से ही नोट्स हैं, तो जब मैं पढ़ाऊंगा तो आप वो नोट्स देखते जाएंगे। हाँ सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं आप, हमने ऑफलाइन भी आपका क्लास पढ़े हैं, ठीक है ठीक है बेटे।